ओम शंती, 19 सेप्टेंबर दो हजार चौबिस, बाबा के महवाक्य, मीठे बच्चे, तुम्हारा काम है, अपने आपसे बाते कर पावन बनना। दूसरी आत्माओं के चिंतन में, अपना टाइम वेस्ट मत करो। प्रश्न, कौनसी बात बुद्धी में आ गई, तो पुरानी सब आदतें छूट जाएंगी। उत्तर, हम बेहद बाप की संतान हैं, तो विश्व के मालिक ठेरे। हमें देवता बनना है, यह बात बुद्धी में आ गई, तो पुरानी सब आदतें छूट जाएंगी। तुम कहो, ना कहो, आपे ही छोड़ देंगे, उल्टा सुल्टा खान पान, शराब आदी खुद ही छोड़ देंगे, कहेंगे वा, हमको तो यह लक्ष्मी नारायन बनना है, 21 जन्मों का राज्य भाग्य मिलता है, तो क्यों नहीं पवित्र रहेंगे। ओम शंती और नौलिज तो तुम किसको भी समझा सकते हो, यह स्रुस्टी का चक्र कैसे फिरता है, किसको भी तुम समझाओ तो जट समझ जाएंगे। भल पवित्र नहीं होगा, तो भी नौलिश तो पढ़ी लेगा, कोई बड़ी बात नहीं है। 84 का चक्र और हर एक युग की इतनी आयू है, इतने जनम होते हैं, कितना सहज है, इनका कनेक्शन याद से नहीं है। यह तो है पढ़ाई, बाप तो यथार्थ बात समझाते हैं, बाकी है सतो प्रधान बनने की बात। वह होंगे याद से, अगर याद नहीं करेंगे, तो बहुत छोटा पद पा लेंगे, इतना ओंच पद पा नहीं सकेंगे, इसलिए कहा जाता है अटेंशन। बुद्धी का योग बाप के साथ हो। इनको ही प्राचीन योग कहा जाता है, तीचर के साथ योग तो हरेका होगा ही। मूल बात है, याद की, याद की यात्रा से ही सतो प्रधान बनना है, और सतो प्रधान बन वापस घर जाना है, बाकी पढ़ाई तो बिलकुल सहज है, कोई बच्चा भी समझ सकते हैं, माया की युद्ध इस याद में ही चलती है, तुम बाप को याद करते हो, और माया फिर अपनी तरफ खीच कर भुला देती है, ऐसे नहीं कहेंगे, कि मेरे में तो शिव बाबा बैठा है, मैं शिव हूँ, नहीं, मैं आत्मा हूँ, शिव बाबा को याद करना है, ऐसे नहीं मेरे अंदर शिव की प्रविष्टा है, ऐसे हो नहीं सकता। बाब कहते हैं, मैं कोई में जाता नहीं हूँ, हम इस रथ पर सवार होकर ही, तुम बच्चों को समझाते हैं। हाँ, कोई डल बुद्धी बच्चे हैं, और कोई अच्छा जिग्यासू आ जाता है, तो उनकी सर्विस अर्थ मैं प्रवेश कर द्रिस्टी दे सकता हूँ, सदेव नहीं बैठ सकता हूँ, बहु रूप धारन कर किसका भी कल्यान कर सकते हैं, बाकी ऐसे कोई नहीं कह सकते कि मेरे में शिव बाबा की प्रवेश्टा है, मुझे शिव बाबा यह कहते हैं, नहीं, शिव बाबा तो बच्चों को ही समझाते हैं, मूल बात है ही पावन बनने की, जो फिर पावन दुनिया में जा सकी, 84 का चक्र तो बहुत सहज समझाते हैं, चित्र सामने लगे हुए हैं, बाब बिगर इतना ज्ञान तो कोई दे ना सकी, आत्मा को ही नौलेज मिलती है, उनको ही ज्ञान का तीसरा नेत्र कहा जाता है, आत्मा को ही सुख दुख होता है, उनको यह शरीर है ना, आत्मा ही देवता बनती है, कोई बैरिस्टर, कोई व्यापारी आत्मा ही बनती है, तो अब आत्माओं से बाप बैठ बात करते हैं, अपनी पहचान देती है, तुम जब देवता थे, तो मनुष्य ही थे, परन्तु पवित्र आत्माओं थी, अभी तुम पवित्र नहीं हो, इसलिए तुम्हें देवता नहीं कह सकते, अब देवता बनने के लिए पवित्र जरूर बनना है, उसके लिए बाबा को याद करना है, अकसर करके यही कहते हैं, बाबा, मेरे से यह भूल हुई, जो हम देहे अभिमान में आ गया, बाब बैठ बच्चों को समझाते हैं, पावन जरूर बनना है, कोई विकर्म ना करो, तुमको सर्वगुन सम्पन यहां बनना है, पावन बनने से मुक्ती धाम में चले जाएंगे, और कोई प्रश्ण पूछने की बात ही नहीं है, तुम अपने से बात करो, दूसरी आत्माओं का चिंतन नहीं करो, कहते हैं, लड़ाई में दो करोड मरे, इतनी आत्माओं कहां गई, अरे वह कहां भी गए, उसमें तुम्हारा क्या जाता है, तुम क्यों टाइम वेस्ट करते हो, और कोई भी बात पूछने की दरकार नहीं, तुम्हारा काम है, पावन बनकर पावन दुनिया का मालिक बनना, और बातों में जाने से मौझ पड़ेंगे, कोई को पूरा उत्तर नहीं मिलता है, तो मौझ पड़ते हैं, बाप कहते हैं, मन मनाभव, देहे सहित, देहे के सब संबंद छोड़ो, मेरे पास ही तुम को आना है, मनुष्य मरते हैं तो जब शम्शान में ले जाते हैं उस समय मौ इस तरफ और पाउं शम्शान तरफ रखते हैं फिर जब शम्शान के पास पहुँचते हैं तो पाउं इस तरफ और मौ शम्शान की तरफ कर देते हैं तुम्हारा भी घर उपर में है ना, उपर में कोई पतित जा नहीं सकते, पावन बनने के लिए बुद्धी का योग बाप के साथ लगाना है, बाप के पास मुक्ती धाम में जाना है, पतित हैं इसलिए ही बुलाते हैं, कि हम पतितों को आकर पावन बनाओ, लिब्रेट करो, तो बाप कहते हैं अब पवित्र बनो, बाप जिस भाशा में समझाते हैं, उसमें ही कल्प कल्प समझाएंगे, जो भाशा इनकी होगी उसमें ही समझाएंगे ना, आजकल हिंदी बहुत चलती है, ऐसे नहीं कि भाशा बदल सकती है, नहीं, संस्कृत भाशा आदी कोई देवताओं की तो है नहीं, हिंदू धरम की संस्कृत नहीं है, हिंदी ही होनी चाहिए, फिर संस्कृत क्यों उठाते हैं, तो बाप समझाते हैं, यहां जब बैठते हो, तो बाप की याद में ही बैठना है, और कोई बातों में तुम जाओ ही नहीं, इतने मच्छर निकलते हैं, कहां जाते हैं, अर्थक्वेक में धेर के धेर फट से मरते हैं, आत्माई कहां जाती हैं, इसमें तुम्हारा क्या जाता है, तुमको बाप ने श्रीमत दी है, कि अपनी उन्नती के लिए पुर्शार्थ करो, औरों के चिंतन में मत जाओ, ऐसे तो अनेक बातों का चिंतन हो जाएगा, बस तुम मुझे याद करो, जिसके लिए बुलाया है, उस युक्ती में चलो, तुम्हें बाप से वर्शा लेना है, और बातों में नहीं जाना है, इसलिए बाबा घड़ी-घड़ी कहते हैं, अटेंशन, कहां बुद्धी तो नहीं जाती, भगवान की श्रीमत तो माननी चाहिए न, और कोई बात में फाइदा नहीं, मुख्य बात है पावन बनने की, यह पक्का याद रखो, हमारा बाबा, बाबा भी है, टीचर भी है, प्रिसेप्टर भी है, यह जरूर दिल में याद रखना है, बाप, बाप भी है, हमको पढ़ाते हैं, योग सिखलाते हैं, टीचर पढ़ाते हैं, तो बुद्धी का योग टीचर में और पढ़ाई में भी जाता है, यही बाप भी कहते हैं, तुम बाप के तो बन ही गए हो, बच्चे तो हो ही, तब तो यहां बैठे हो टीचर से पढ़ रहे हो, कहां भी रहते बाप के तो हो ही, फिर पढ़ाई में अटेंशन देना है शिबाबा को याद करेंगे, तो विकर्म विनाश होंगे, और तुम सतो प्रधान बन जाएंगे यह नौलेज और कोई देना सके, मनुष्य तो घोर अंधियारे में है न, ग्यान में देखो कितनी ताकत है ताकत कहां से मिलती है, बाप से ताकत मिलती है, जिससे तुम पावन बनते हो फिर पढ़ाई भी सिम्पल है, उस पढ़ाई में तो बहुत मास लगते हैं यह तो साथ रोज का कोर्स है, उससे तुम सब कुछ समझ जाएंगे, फिर उसमें हैं बुद्धी पर मदार कोई जास्ती टाइम लगाते हैं, कोई कम, कोई तो दो तीन दिन में ही अच्छी रीती समझ जाते हैं मूल बात है बाप को याद करना, पवित्र बनना, वही मुश्किलात होती हैं, बाकी पढ़ाई तो मोस्ट सिम्पल है स्वदर्शन चक्रधारी बनना हैं, एक रोज के कोर्स में भी सब कुछ समझ सकते हो हम आत्मा हैं, बेहद के बाप की संतान हैं, तो जरूर हम विश्व के मालिक ठेरे यह बुद्धी में आता है ना देवता बनना हैं तो दैवी गुन भी धारन करने हैं जिसको बुद्धी में आ गया, वह फट से सब आदते छोड़ देंगे तुम कहो, ना कहो, आपे ही छोड़ देंगे उल्टा सुल्टा खान पान, शराब आदी खुद ही छोड़ देंगे कैते हैं वा, हमको यह बनना है 21 जनमों के लिए राज्य मिलता है, तो क्यों नहीं पवित्र रहेंगे चटक जाना चाहिए मुख्य बात है याद की यात्रा बाकी 84 के चक्र की नौलिज तो एक सेकिंड में मिल जाती है देखने से ही समझ जाते हैं, नया ज्ञाड जरूर छोटा होगा अभी तो कितना बड़ा ज्ञाड तमो प्रधान बन गया है कल फिर नया छोटा बन जाएगा तुम जानते हो यह ज्ञान कभी कहां से भी मिल नहीं सकता यह पढ़ाई है पहली मुख्य सिक्षा भी मिलती है कि बाप को याद करो बाप पढ़ाते हैं यह निश्चे करो भगवान वाच मैं तुमको राज योग सिखलाता हूं और कोई मनुष्य ऐसे कहना सके टीचर पढ़ाते हैं तो जरूर टीचर को याद करेंगे न हो बेहद का बाप भी है बाप हमको स्वर्ग का मालिक बनाते हैं परन्तु आत्मा कैसे पवित्र बनेगी यह कोई भी बता नहीं सकते हैं भल अपने को भगवान कहीं वा कुछ भी कहीं परन्तु पावन बना नहीं सकते आजकल भगवान तो बहुत हो गए हैं मनुष्य मोंज पड़े हैं कैते हैं अनेक धरम निकलते हैं क्या पता कौन सा राइट है भल तुम्हारी प्रदर्शनी वा म्यूजियम आदी का उदगाटन करते हैं परन्तु समशते कुछ भी नहीं वास्तव में उदगाटन तो हो ही गया है पहली फाउंडेशन पढ़ता है फिर जब मकान बनकर तयार होता है तब उदगाटन होता है फाउंडेशन लगाने के लिए भी बुलाया जाता है तो यह भी बापने स्थापना कर दी है बाकी नई दुनिया का उदगाटन तो हो ही जाना है उसमें किसके उदगाटन करने की दरकार नहीं रहती उदगाटन तो स्वत्हे ही हो जाएगा यहां पढ़कर फिर हम नई दुनिया में चले जाएंगे तुम समझते हो अभी हम स्थापना कर रहे हैं जिसके लिए ही मेहनत करनी होती है विनाश होगा फिर यह दुनिया ही बदल जाएगी फिर तुम नई दुनिया में राज्य करने आ जाएंगे सत्युकी स्थापना बापने की है फिर तुम आएंगे तो स्वर्ग की राश्थानी मिल जाएगी बाकी ओपनिंग सेरिमनी कौन करेगा बाप तो स्वर्ग में आते नहीं आगे चल देखना है स्वर्ग में क्या होता है पिछाडी में क्या होता है आगे चल समझेंगे तुम बच्चे जानते हो पवित्रता बिगर, विद ओनर तो हम स्वर्ग में जा नहीं सकते, इतना पद भी नहीं पा सकते हैं, इसलिए बाप कहते हैं, खूब पुर्शार्थ करो. धन्दा आदी भी भल करो, परन्तु जास्ती पैसा क्या करेंगे, खा तो सकेंगे नहीं, तुम्हारे पुत्र पोत्रे आदी भी नहीं खाएंगे, सब मिट्टी में मिल जाएगा, इसलिए थोड़ा स्टॉक रखो युक्ती से, बाकी तो सब वहां ट्रांस्फर कर दो, सब तो ट्रांस्फर नहीं कर सकते हैं, गरीब जल्दी ट्रांस्फर कर देते हैं, भक्ती मार्ग में भी ट्रांस्फर करते हैं दूसरे जनम के लिए, परन्तु वह है इंडाइरेक्ट, यह है डाइरेक्ट, पतित मनुष्यों की पतितों से ही लेन देन हैं, अभी तो बाप तुम्हारी तो पतितों से लेंदेन है नहीं। तुम हो भ्रामन, भ्रामनों को ही तुम्हें मदद करनी हैं। जो खुद सर्विस करते हैं, उनको तो मदद की दरकार नहीं। यहां गरीब साहुकार आदी सब आते हैं। बाकी करोडपती तो मुश्किल आएंगे। बाप कहते हैं, मैं हूँ गरीब निवाज। भारत बहुत गरीब खंड है। बाप कहते हैं, मैं आता भी भारत में हूँ। उसमें से भी यह आबू सबसे बड़ा तीर्थ है। जहां बाप आकर सारे विश्व की सदगती करते यह है नर्क। तुम जानते हो नर्क से फिर स्वर्ग कैसे होता है। अभी तुम्हारी बुद्धी में सारी नौलेज है। बाप युक्ती ऐसी बताते हैं पावन बनने की जो सब का कल्यान कर देते हैं। सत्युग में कोई अकल्यान की बात रोना पीटना आदी कुछ भी नहीं होता। अभी जो बाप की महिमा हैं ज्यान का सागर सुख का सागर है। अभी तुम्हारी भी यह महिमा हैं जो बाप की है। तुम भी आनंद के सागर बनते हो बहुतों को सुख देते हो फिर जब तुम्हारी आत्मा संसकार ले नई दुनिया में जाएगी तो वहां फिर तुम्हारी महिमा बदल जाएगी। फिर तुमको कहींगे सर्वगुण संपन्न। अभी तुम हैल में बैठे हो इनको कहा जाता है कांटों का जंगल। बाप को ही बागवान खिवईया कहा जाता है। गाते भी हैं हमारी नईया पार करो क्योंकी दुखी हैं तो आत्मा पुकारती है। महिमा भल गाते हैं परन्तु समशते कुछ भी नहीं। जो आया सो कह देते हैं। उंच ते उंच भगवान की निंदा करते रहते हैं। तुम कहेंगे हम तो आस्तिक हैं। सर्व का सदगती दाता जो बाप है उनको हम जान गए हैं। बाप ने खुद परिचे दिया है। तुम भक्ती नहीं करते हो तो कितना तंग करते हैं। वह है मेजॉरिटी, तुम्हारी है मेनॉरिटी। जब तुम्हारी मेजॉरिटी हो जाएगी, तब उन्हों को भी कशिश होगी। बुद्धी का ताला खुल जाएगा। अच्छ, मीठे मीठे, सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोनिंग। रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते। धार्ना के लिए मुख्य सार। पहला, अपनी उन्नती का ही चिंतन करना है, दूसरी किसी भी बात में नहीं जाना है। पढ़ाई और याद पर पूरा अटेंशन देना है, बुद्धी भटकानी नहीं है। दूसरा, अब बाप डायरेक्ट आए हैं, इसलिए अपना सबकुछ युक्ती से ट्रांसफर कर देना है। पतित आत्माउं से लेन देन नहीं करना है। विद ओनर स्वर्ग में चलने के लिए पवित्र जरूर बनना है। वर्दान, मन और बुद्धी को व्यर्थ से मुक्त रख, ब्राह्मन संसकार बनाने वाले रूलर भव। कोई भी छोटी सी व्यर्थ बात, व्यर्थ वातावरन व व्यर्थ द्रश्य का प्रभाव पहले मन पर पड़ता है। फिर बुद्धी उसको सहयोग देती है, मन और बुद्धी अगर उसी प्रकार चलती रहती है, तो संसकार बन जाता है। फिर भिन-भिन संसकार दिखाई देते हैं, जो ब्रामन संसकार नहीं है। किसी भी व्यर्थ संसकार के वश होना, अपने से ही युद्ध करना, घड़ी-घड़ी खुशी गुम हो जाना, यह शत्रिय पन के संसकार है। ब्रामन अर्थार्थ रूलर व्यर्थ संसकारों से मुक्त होंगे, परवश नहीं। सिलोगन मास्टर सर्व शक्तिवान वह है, जो द्रड प्रतिग्या से सर्व समस्याओं को सहज ही पार कर ले। ओम शान्ती। झाल